अरे मर गयो।
किसान भाइयों, वैसे तो सड़कों पर हादसे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन कई बार इसका जिम्मेदार कौन होता है वो मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। भाइयों, इस वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं कि आगे एक ट्रक ड्राइवर ट्रक को लड़खड़ाता हुआ चला रहा है, कभी इधर तो कभी उधर, और उसके पीछे है स्कॉर्पियो गाड़ी। स्कॉर्पियो गाड़ी वाले इसे रोकना चाहते हैं, लेकिन ऐसे हालातों में ओवरटेक करने में काफ़ी डर लगता है, हर किसी को डर लगता है। फिर भी स्कॉर्पियो आगे की तरफ निकल जाती है कैसे भी करके, और फिर स्कॉर्पियो गाड़ी धीरे धीरे ब्रेक मारती है इनको रोकने के लिए, लेकिन ट्रक ड्राइवर ट्रक के ब्रेक ही नहीं मारता है, वो ऐसे ही चल रहा है अपनी स्पीड के अंदर। और अगर स्कॉर्पियो वाले अचानक से ब्रेक मार दे तो ये शायद स्कॉर्पियो वालों को ही उड़ा देगा। फिर अचानक से इसने स्पीड बढ़ा करके tractor के अंदर ठोक दिया। तो इसके अंदर बेचारे tractor मालिक को ये समझ में नहीं आया होगा कि उसके साथ में क्या हुआ और कैसे हो गया ये सब। तो भाइयों, ये था मैसी दस पैंतीस के साथ में हादसा, और ये जो दूसरा आप देख रहे हैं ये मैसी दो सौ इकतालीस का है, जो कि कुछ दिनों पहले सेम इसी तरीके से हुआ था। और सिर्फ यही नहीं, ऐसे बहुत से हादसे कुछ इसी वजह से होते हैं। लेकिन हकीकत में क्या होता है, कई बार जो ट्रक ड्राइवर होते हैं वो वहां से फरार हो जाते हैं, वहां से भाग जाते हैं, और उसके बाद में जो गुनहगार बताया जाता है वो इन्हीं लोगों को बताया जाता है जो बेचारे साइड में चलते हैं, इनको बताया जाता है, क्योंकि हर बार वहां पर वीडियो रिकॉर्ड करने वाला या फिर इनको रोकने वाला कोई नहीं होता है, तो इस वजह से इनको जिम्मेदार ठहराया जाता है। जिसके साथ में ये हादसा हुआ है वो तो कुछ बोलने के लायक नहीं होता, कहीं भाई तो जान भी खो देते हैं, तो वो बोलने के लायक नहीं होता, और ये कुछ न कुछ बहाना बना के निकल जाते हैं। ट्रक मालिक जो ट्रक ड्राइवर है वो निकल जाते हैं वहां से, क्योंकि भाइयों इनकी गलती तो इनको पता ही होता है कि किस वजह से हुआ है, या तो फिर ये शराब के नशे में गाड़ी चला रहे हैं, या फिर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है, तो इनको गाड़ी साइड में खड़ी कर लेनी चाहिए, ऐसी गाड़ी इनको नहीं चलानी चाहिए। और ये चीज़ मेरे साथ में हो चुकी है, इसीलिए मुझे पता है। काफ़ी टाइम पहले ये चीज़ हमारे साथ में हुई थी, और हकीकत में ट्रक ड्राइवर जो वहाँ से फरार हो गया था, और दूसरे दिन हमें बताया गया कि ट्रक ड्राइवर ये था जो कि हकीकत में दूसरा था। तो ये चीज़ भी होती है, क्योंकि बचने का रास्ता तो इनको चाहिए, लेकिन ऐसे ड्राइवरों की सही जांच करके इनको सही सजा भी देनी चाहिए, ताकि दूसरे बंदे ऐसा ना करें। जो बंदे शराब वगैरह पीकर ड्राइव करते हैं तो वो भी ना करें, क्योंकि भाइयों ज़्यादातर ऐसे मामले शराब की वजह से ही होते हैं। शराब पी करके गाड़ी चलाते हैं, फिर ऐसे हादसे बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ऐसे लोगों के ऊपर अच्छी कार्रवाई कर लेनी चाहिए। बाकी तो हम क्या कर सकते हैं, ध्यान दे करके गाड़ी या फिर tractor वगैरह चलाएं आगे पीछे, तो फिर भी कितना ध्यान रखें। हर बंदा आ रहा है पीछे की तरफ और हमें ठोक देगा ऐसा पता ही नहीं होता है। और ये जो है वो एक दो सेकंड का खेल होता है, और एक दो सेकंड में कितना करके भी करें। फिर भी भाइयों ऐसे लोगों की अच्छी कार्रवाई करके इनको अच्छी सज़ा दिलवाओ। जहाँ पर भी ये लोग आपकी नज़रों में आए वहाँ पर इनको रोक करके, रोकना भी बहुत मुश्किल पड़ता है, लेकिन रोक करके इनको अच्छी सी सज़ा दिलवाओ ताकि ऐसा काम ये लोग ना करें। और हो सके तो अपना ध्यान रखना। धन्यवाद। जय जवान जय।